हाँ जी, तो कल हमने इन ट्रेंजिटिव वर्ब की बात की थी, आज हम बात करेंगे ट्रेंजिटिव वर्ब की और ट्रेंजिटिव वर्ब का जो हमारा पार्ट वर्स्ट है, ट्रेंजिटिव वर्ब, उसका पार्ट जो फर्स्ट हमारा, मोनो ट्रेंजिटिव वर्ब, मोनो ट कि अब्जेक्ट के साथ में एक वर्ब होगी उस वर्ब को हम क्या बोलेंगे फ्रांजटिव बोलेंगे ठीक है ना अब वह बात में यहां पे और ली बोल देता हूं ठीक है ना अब वर्ब विद ऑब्जेक्ट तो कम्प्लीट इस मेनिंग इन दसेंटेश कि वर्ब को अपना समुआ करने लिए जो जब अब्जेक्टी जरूरत पढ़ने के लिए जो और पर दो जरूरत पढ़ते में तो स्वर्ब को प्रूब क्या बोलते हैं त्यक्टिव और एक्जामपल यहां लिखता इट ब्रेंग कर दिसदो आएट कर दो ड्रीशा और ऐद और क्या लिखता थ को घ्राइड कि अब दिखिए कुछ वर्ब हमने लिखे हैं इन वर्ब की हम बात करेंगे एक्चिली में क्या होता है कि कई वाइवा इन वर्ष को हम मौन ट्रैंजिति वर्ब करें वा इन वर्ष करते ही है और द्रैंजिटिव के पास क्या होगा सब्जिक्त के बाद में क्या होगी जो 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 फिर इसके बार में हमारे पास एक हमारे पास एक होगा खिकर ना और जिए की उब्जेक्ट हमारे पास है तो हम वहां ऊच्ना स्ट्डेश में और देरेक्ट अबजेक्ट ए और आपा ओडि को तूसरे पूर्स में जो ना था बंदोने हुआ चो दिखिए, जो इस ट्रॉक्च्टर हमने लिखखा है यांपे, ये स्क्रॉक्च्टर एक एक आफर्मेट्रिव सेंटेंस का स्ट्रॉक्चर है, इस स्क्रॉक्चर की helps कम किसी भी टैंस को, किसी भी model को यूज गर के सेंटेंस को कर सकते हैं इसके अलावा जैसे कल हमने बात की थी transformation of sentence तो transformation of sentence अम्हारा जो फसकर लिखा था affirmative sentence लिखा था उसी sentence को हमने transcribe किया था negative sentence में और negative sentence के बाद हमने उसको transcribe किया था interrogative में interrogative में क्या था interrogative के बाद हमने उसको क्या था interrogative negative में interrogative negative तो आप किसी भी sentence structure को इसकी help से इन में से चारों में से किसी को भी आप यूज करते हो, elements वही होंगे, बस उनका place change हो जाएगा, किसी यह affirmative का हो गया, अब affirmative का हो गया, negative में transform करेंगे, तो हमें क्या करना पड़ेगा, negative में transform करेंगे, तो क्या आएगा, बोलिये, helping verb होगी, और उस helping verb के बाद क्या होग है, तो helping verb और man verb के बीच में क्या आएगा, note आएगा, और अगर helping verb एक से ज्यादा word की है, तो first helping verb, first word जो helping verb का, उसके just बाद में note आएगा, और remaining part of the helping verb, कुछ जैसे has been, have been लिखे था हमने कल, तो वो remaining part यहाँ आएगा, और उसके बाद आपकी man verb, clear, इसके बाद, इसके बाद जो अगला है, interrogative के हमने बात की, तो interrogative की बात की, तो sentence के starting में क्या होगा, helping verb होगी, आपकी AFP होगी, जिसको animalist, finite verb भी हम कहते है, helping verb starting में आ गई, इसके बाद क्या हैगा, subject होगा, ठीक है ना, subject के बाद में remaining part of the sentence, और यहाँ जैसे लाक्त में, full stop लगा रहे थे, simple sentence में, full stop स यहाँ क्या लगेगा, question mark लगेगा, interrogative negative की बात करेंगे, तो interrogative negative में भी होगा, helping verb का first part है, वो starting में आ गया, फिर उसके बाद क्या होगा, subject के बाद third place के यहाँ note होगा, here note होगा, not के बाद remaining part of the helping verb है, तो वो आ जाएगा, और उसके बाद हाँ जी, तो हम बात कर रहे थे कि interrogative negative, अब structure हमार पास basic structure यह है, इसके आधार के हम sentences का formation करते हैं, तो अब monotransitive verb की जिसे हमने बात की, तो monotransitive verb के बाद हमने क्या लिखा, जिसे एक object होगा, अब ये तो structure basic structure हो गया, अगर sentence का structure हमें enlarge करना है, तो basic structure के बाद हम क्या लिखे हम add कर देगे, क्या कर देगे, subject होगया, monotransitive verb होगी, monotransitive verb होगी, और monotransitive verb के बाद में हमार पास object होगा और object के बाद में हम क्या लिखेंगे, याँ पे adverb, क्या लिखेंगे, adverbs, अब adverbs हो सकता है, आपके पास एक औ-एक से ज्यादा, adverb आप use करे, adverb देखे, एक movable word है, वर्ब, एड़व है वो क्या है? मुवबल है उसको हम sentence के starting में helping verb और man verb के बीच में sentence के last में भी हम user कर सके हैं ठीक है ना, लेकिन वो चीज़ें हम सीखेंगे बाद में, अभी हम बात कर सें basic sentence के according sentence formation की कि हमार पास monotransitive verb है तो उसका sentence हम formation कैसे करें और फिर उसको हम ट्राफॉम किस तरह से करें नॉट कीजिए बढ़ते हाँ देखे आपके पास वर्ब दीचे यह मैंने इट वर्ब दिया जैसे इट वर्ब दिया है अब कंडिशन में आपके साथ अप्लाई करता हूँ यहां पे टेंस आपका होगा प्रेजर्ट कंडिशन मंसा होगा अब आपको एक संटेंस पर्मेशन करना है structure number 1 की according जिसमें क्या क्या था हमारा subject monotransitive verb monotransitive verb और object ये वाला जो sentence structure first था इसकी according आपको sentence frame करना है फटाफर sentence frame कीजिए क्या लिखेंगे बोलिए हाँ जी अन्नू Yes, Sir Sir, we are हाँ जी we are hitting हाँ जी food food कर दो apple, deli, कुछ भी कर दो daily नहीं लिखा जाएगा every morning every morning at present time at present time at present time at present time हाँ जी आप थोड़ा सा adverb जो है आपको adverb भी learn करने पड़ेंगे राइटिंग के लिए आप sentences में adverb कौन से tense में कौन से adverb यूज करेंगे जाता है उसको आप यूज करेंगे ठीक है ना अब देखे यह जो आमने sentence लिखा वो कौन से sentence है simple sentence क्या affirmative sentence है affirmative sentence है अगर इस sentence का में negative frame करना पड़े तो क्या बनेगा बोली नेगेटिव फ्रेम करना पड़े तो क्या बनेगा बोली नेगेटिव फ्रेम करना बोली अजी अजी नॉट फिर नॉट लग जाएगा हाँ फिर इटिंग फूड तेम हो जाएगा हाँ एड प्रेजेंट टाइम एड प्रेजेंट टाइम तो यह हम इजी लिए sentence को ट्रांस्वम कर पारें अभी वब मैंने बोला है इशीका बताई यह अंसर फिषीका व्ब आपके पासमें ड्रिंक है? इन्हों ने helping work कुन से लिखी, have कि हमारा we subject है वो क्या है ? Have we Drunk Tea Just Now Just Now अब इन्होंने क्या क्या उसको ? Just Now अब देखो मैंने ये बोला था कि यहां हम object तक की बात करेंगे लेकिन यहां भी देखो हमने क्या-kया object से Enlarge कर दिया पार्ट क्या है यहां भी हमने क्या कर दिया एलाट कर दिया ऐसा कोई इश्व नहीं है सेकंड जो स्ट्रेक्टर हमारा है अब्डेक्त सब्सेक्ट मॉनटराज़ेटिव वर्ब प्लस अब्जेक्ट प्लस एड़वर्ब जो हमने लिखा था सेकंड जो पार्ट था उसके अपॉरर्दिग अमन कोशन फ्रेम करना है और वेर को यूज करना है डबले स्वर्ड क्या होगा आपका वेर को यूज करेजे और इस सेंटेंस का इंटारोगेटिव नेगेटिव बनाना है चा बनाना है इंटारोगेटिव नेगेटिव बनाईए इसी का चा बनेगा वेर हाँ सर सबब्जेक्ट वी यूज करना है वा जो कर सकते है हाँ हाँ वा आप देर है भी हाँ नॉट गॉन हाँ इस वर्ब की द्रंक ड्रंक सर मैंने वर्ब चेंज करती सॉरी अगर गॉन लिखोगे तो वो तो इन ट्रंजिटिव वर्ब होगी और हम बात करें मोनो ट्रंजिटिव वर्ब की टी अब कप ऑफ चलो चेंज कर दो कोफी तो अब हमने क्या किया सेंटेंज का ट्रंस्वर्मेशन सी किया है कि किस तरह से हम वर्ब को पुट करेंगे तो वर्ब तो हमारा स्टार्टिंग में होगा उपर वाला स्ट्रेक्चर है वो स्विम लिखा लेकि नेगेटिव बनाया तो हमने नोट को भी यहापे इंट्रडियूसर कर दिया ओके नेक्स्ट है हांजी राधीका आपको बेटा यह वाली जो वर्ब है इस वर्ब को यूज करके और प्रेजेंट सिंपल प्रेजेंट सिंपल टेंट्स होगा उसका सिंपल सेंट्स बनाना है और सब्जेक्ट आपका सिंगुलर होगा और सिंगुलर होगा सिंपल सेंट्स प्रेजेंट सिंपल है omg बूले क्या बर्दीट सेर आई केंट्रैव कार हाहा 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 क्या मुला मैंने singular subject होगा और singular subject में सबसे पहले आपका नाम आता है अज़र singular subject की बात की जाए तो वहाँ सबसे पहले हम किसको लिखेंगे singular subject की बात की जाए तो सबसे पहले किसको लिखेंगे खुद के नाम को लिखेंगे ना आप खुद के नाम को लिखेंगे पर्सन को क्यों याद कर रहूँ है एंस कौन सा है प्रेजेंट सिंपल वो अब आपकी कौन सी है राइव क्या लिखों आगे बुलिए राधिका कैन कहां से आ गया प्रेजेंट सिंपल देंस की वाज कर देंड ड्राइव से कार हाज जी ओन दा रोड ओन दा हाइवे अब यहां बात कर रहे हैं अगर हाइवे का हम लिखना चाहिए तो हाइवे का नंबर लिखना चाहिए तो हाइवे नंबर 11 ना आई आई यू से ही मतलब यह भी तो सिंगुलर में आते हैं ना आई इट वह से अगया आई यह यह अरवाद होगे आप मैं जो आपके यह जो प्रेसेंट इंपल्ट की बात कर रहे हों प्रेजेंट शिंपल में जब आप वह सब्जेक्ट में आई को यूज करेंगे तो वर्ब के साथ हैं सिय यह नहीं लिख्ता जाएं हाँ सर यह सर बले ही आई सिंगूलर को रिपर्जेंट करता है लेकिन वहां इसका डिवल नेचर होने की वज़े से आई के साथ हम कौंसी वर्ब यूज़ करते हैं कि अग्यों सर्फ आई ड्राइव एकार ना फिर तो आई ड्राइव एकार हो गया चलो इसी का नेगेटिव बना दो आई से यूज़ करके नेगेटिव बनाओ इससा क्या आएगा बोलिये प्रेजेंट सिंपल टेंस में नेगेटिव बनाओ आई डांट बोलिये अब यहां ट्राइव और यहां देको डॉंट लिखा मेंने डॉंट नहीं लिखा आई डॉंट ड्राइव आपकार आई डॉंट ड्राइव आई ड्राइव अ गया खीके ना और यहां मैंने एक टाइम एड़ोब लिख जिए एड़ोब और फ्रिक्वेंसी डिम ठीक है ना समझ पारे हो बात को नॉट कीजिए उसके बाद थोड़ा सा आगे बढ़ते है तो यह जो सेंटेंस हमने फॉर्मेशन किया है यह जो सेंटेंस हमने लिखे हैं क्या इन सेंटें पूंसा अब्जिक्वठ स्चाइब पताएं अब्जिक्व कॉन साया चैया फूब्ण सेंटेंस है इसमें त्टी हो गया अर्च आयुंसstation हॉड़ोगी कर सेंदिन हो जो थॉलिए का इसमें एक कॉ सेंद्वी सेंद्व कॉफी सेंट्व सबस्टब ने मसे जबताई हमने दी कोफी नेक्ट में एकार एकार तो आपने इडेंटिफाई कर लिया ओब्जेक्ट कौन-कौन से इन में दे रखी है तो क्या हम इन सेंटेंटेंटेंज का कैसी वो इसमें ट्रांस्पर्बिशन कर सकते हैं क्या जी से अबजेक्ट मिल गाय ता फिर अरांग प्रह जाएगा ठीक है ना पॉस्टिबिटि है कि इनका प्रांस्मर्ण कर पाएंगे इनको स्टड़ी करने का दिविजिन यह है कि हम एडलाई कर पाएं और संटेंटेंज को एडलाई करने के बारे ने यह देख पाईंगे अगर कर दिया गया है तो ऑप्जेक्ट के आधार पर हम सिंटेस्टा फेक्टिवेस्ट रांसेंट जा सकता है या कर पाइंगे अपको जाएंगे इस यह जो इतनी सारी देर मजलब अपने बुक्स में दे रख किये तो वह सारी नहीं आठीके इसमें कि मैंने कब का यह पांची वर्ग मोनो ट्रेंजिटिव मैं तो यह करा हूं बहुत सारी मौन ट्रेंजिटिव वर्ग है कि एक्जाम्पल पांच के लिख्के आपको सेंटेंस फॉर्मिशन तिखाया है सर मैं ना कखल से इस इस होतरी हूं कि यह है क्या चक्र किया इनका समझ में नहीं आ रहा था हां जी तो यह दस वर्ग लिख्या है मैंने इन वर्ग की हैल्प से आपको मोनो ट्रेंजिटिव सेंटेंस का जो सेंटेंस स्क्ट्चर था उसको यूज करके सेंटेंस प्रेम करने हैं और डिफरेंट डिफरेंट मॉडल्स को यूज करो सेंटेंस करना है और स्ट्रक्टर क्या होगा है ऐब का स्ट्रक्चर होगा थिक हैना मोनो ट्रेंजिटिव में क्या होगा सब्जेक्ट वह क्या होगा बोलिए यूगा उसके बाद अब क्या लिखेंगे आप मॉडल का स्ट्रक्च्टर बता है मैंने तो पहले किसको लिखेंगे मॉडल को अब सिंगलर प्लेजर का डिफरेंस खतम होगे आप और मॉडल के बाद कौनसी वब आती है कौनसी फोम आती वर्ब की उसके बाद क्या आएगा आपके पास मैं Object होगा Verb इन में से यूज़ करें और चाहें तो आप साथ में Adverb भी Add कर सकते ये फिर्स रिख्टर होगया Second structure होगा Subject Model. Model के बाद B Model के बाद क्या लिखतीна है? B और B के बाद Verb की कोन से form आएगी? बोलिए, बी के बाद कुन सी form होगी man verb की ing form और उसके बाद वही same object और adverb और last time full stop third structure पर आप लिखेंगे subject model model के साथ लिखेंगे have model के साथ क्या लिखेंगे have लिखेंगे और have के साथ क्या आएगा man verb की third form third form object and adverb fourth जो structure होगा आपका subject model have और have के बाद क्या आएगा बोलिए been then ing form of the man verb then object then adverb clear verb आपके पास 10 है 10 verb है that will depend on you कि आप कौन से structure पे कौन-कौन सी verb को यूज करेंगे चाहें तो मैं दो verb और लिखवा सकता हूँ आपको तो उसमें आपको difference नहीं रहेगा ठीक है ना किन-किन वर्ब से बना लेना किन-किन वर्ब से बना लेना leave l-e-a-v-e leave और maintain m-a-n-t-a-i-n maintain तो आप 12 verb हो गई है model structure आपके पास 4 है 3 into 4 3 into 4 3 verb with 4 structure each structure 3 verb with each structure equal to 12 ठीक है तो इनको आप use करेंगे किसी verb का आपको meaning नहीं समझ में आ रहा तो आप मेरे से पूछ सकते किसी verb का अगर meaning समझ में नहीं आ रहा तो आप मेरे से पूछ सकते ओके देखे आपका question आपका दिया गया translate into Hindi translate the following into translate into Hindi Hindi में translate करना है अब दो चीजों का ध्यान रखेंगे कि यहाँ पर जो दिया गया वो इस proverb है मारे पास यह क्या है मारे पास में फ्रेज है क्या दिया गया है यह फ्रेज है लेकिन नीचे जो मैंने लिखा है हाँ नीचे लिखा है मैंने यहाँ इसी के parallel लिखा है violence is prohibited अब यहाँ देखे जब मैं analysis कर रहे हैं तो इस हमारे पास यहाँ verb इसके हमारे पास में man verb है और यहाँ यह subject के place पे है और इसके बाद में यह subject compliment है अब अगर literal meaning निकाले इनका meaning निकालेंगे तो दोनों का अर्थ हेक है ठीक है न लेकिन जैसा इनका structure दिया गया है structure के अधार के अगर हम इनका हिंदी translation करेंगे तो क्या लिखा prohibition of violence तो हिंसा का निशेद, हिंसा का निशेद ठीक है ना लेकिन हमने लिखा है इंसा निशेद है अब हिंसा निशेद है अब यहाँ हमने phrase की बात की और यहां आपने sentence की बात की तो है sentence की बात की तो इसका structure भी sentence वाला होना ज़रूर है डिफरेंस समझ में आपको अगर उन्होंने आपको फ्रेज दिया है तो फ्रेज के अकॉर्डिंग ही हम उसका ट्रास्लेशन करेंगे ना की सेंटेंस के अनुसार अगर सेंटेंस के अनुसार आपने कर जिया इसका मतलब ग्रामेटिकल यह आपको नॉलेज नहीं है कि कौनसा तो फ्रेज और कॉनसा यह उसी के अकॉर्डिंग आपको काम करेंगे ओके यह सर्व तो देखे आपका second वाला था Cognigance of offense अब Cognigance का मेनिंग आपने बोले संजान of का अगया का और किसका offense अपराद का संजान ठीक है ना अपराद का संजान अब यहां भी देखें हम recovery of loss recovery of loss of the damage cause to the property क्या होगा इसका बोलो अब लोस का मतलब शती की हानी शती की डेमेज में सती होगी यहां पर डेमेज है ना उसका शती होता है एक मिट रिकावरी of loss recovery का मतलब क्या होगा बसूली शती पूर्ती भी कह सकते हैं क्या सर बसूली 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 होगा बसूली किसकी शती की वशूली शती की वशूली अब डेमेज अब डेमेज का क्या होगा अब बसूली अब नहीं होता है आपने शती लेंसा लेज़ गिया तो देखे जो अमारे पार दिया गया फ्रेज था रिकवरी अफ लोस अफ डेमेज कॉज टू दा प्रॉपर्टी तो इसका हिंदी ट्रांसलेशन क्या होगा संपत्ती को हुई हानी हानी किसको हुई संपत्ती की हुई ठीक है ना संपत्ती को हुई हानी या संपत्ती की हुई हानी होगा हलो संपत्ती को हुई हानी होगा संपत्ती की हुई हानी होगा संपत्ती को हुई होगा सर सर की होगा सर की होगा चेक कर लो आप देख लो फिर सोच लो से संपत्ति को गया से की लिए लगर इसका कोज कर तो नहीं निकल किया है सर कोज का कोज का आर्ट हो गया ना इसमें संपत्ति को हानी की शतिपूर्टी की वसूली रिकवरी का जो मेनिंग है वसूली हो गया संपत्ति को हानी हुई है उसके लिए किया गया वसूली झाल झाल